सो Hello Dosto, स्वागत है एक और वीडियो में। आज है आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर हंड्रेड मेंस कंपटीशन का मैच, नोवा मैच खेला जाएगा Trent Rockets versus Birmingham Phoenix के बीच में, मतलब कि लेविस ग्रेगरी और मोइन अली के टीम्स के यहाँ पर बीच में मैच रहने वाला है। रात के यहाँ पर ग्यारह बज के पाँच मिनट इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार मैच शुरू होगा। वेन्यू की बात करूंगा तो वेन्यू जो रहने वाला है ट्रेंट बीच का यहाँ पर यह मैदान है नॉटिंघम का, ठीक है। रात के ग्यारह बजे मैच शुरू होने वाला है। अब आज की इस यहाँ पर वीडियो में ना आपको ऐसे बेस्ट प्रेडिक्शंस बताने वाला हूँ, जिसके चलते अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग में इस मैच में कौन से बेस्ट कैप्टनसी और कैप्टनसी होंगे, इस मैच में ट्रम्प कार्ड आपके लिए स्मॉल लीग में कौन से होने वाले हैं और कौन से प्लेयर्स इस मैच में आपको यहाँ पर डिफरेंशियल प्लेयर के चलते आप, आप, आप अपनी ग्रैंड लीग के टीम में रख सकते हो और सबसे इंपॉर्टेंट फिक्स प्लेयर कौन से होंगे, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस यहाँ पर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, ये वीडियो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर होने वाला है। pitch report की बात करेंगे, ट्रेंट पिच का यहाँ पर मैदान है। इस पिच के ऊपर अभी तक जो मैचेस खेले गए वहां पर स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा टर्न मिला है, तो इस वजह से ये पिच जो है आपके लिए स्पिनर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। और खास करके जो पेसर्स के साथ जाना है आपको, तो पावर प्ले में यहाँ पर क्या होता है, अर्ली मूवमेंट इस पिच के ऊपर जरूर मिल जाता है, तो इस वजह से यहाँ पर पावर प्ले के जो बॉलर्स रहते हैं वो इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट पेसर्स को आपको कैप्टनसी करना है तो वो आपके रहेंगे डेथ ओवर के बॉलर्स, तो वो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए इस मैच में रहने वाले, दिमाग में जरूर रखिएगा। अगेन ये मैच जो है आपको बॉलर्स को अच्छा यहाँ पर फैंटेसी पॉइंट्स देने वाला मैच है, तो जितना ज़्यादा बॉलर्स ऑलराउंडर आपकी टीम में अपनी टीम में रखोगे उतना ज़्यादा आपकी टीम जो है ना एकदम बेहतर नजर आएगी। टोटल मैचेस इस पिच के ऊपर उनहत्तर मैचेस खेले गए, बैटिंग फर्स्ट करके चालीस और बैटिंग सेकंड करके अट्ठाईस मैचेस अभी तक इस पिच के ऊपर जीते हैं। एवरेज स्कोर देखोगे तो एक सौ सत्तर का आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है, लेकिन ध्यान में रखना दोनों टीम्स का अगर बैटिंग लाइनअप देखोगे तो हो सकता है कि इस पिच के ऊपर आपको एक सौ साठ से नीचे ही यहाँ पर स्कोर देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्पिनर्स दोनों टीम के पास आपके लिए क्वालिटी स्पिनर्स इस पिच के ऊपर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये दिमाग में जरूर रखिएगा जब आप अपनी टीम बनाओगे। टोटल दोनों टीम्स के बीच में अभी तक पांच मैचेस खेले गए, दो मैचेस ट्रेंट रॉकेट्स और बर्मिंघम फिनिक्स ने तीन मैचेस यहाँ पर जीते। तो दोनों जब भी मैचेस होते हैं टक्कर के मुकाबले हमेशा होते हैं, तो ऐसा नहीं कि यहाँ पर ये टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है या फिर एक टीम वीक है। दोनों टीम इस पिच के ऊपर, हालांकि बर्मिंघम फिनिक्स इस, इस साल थोड़ा सा कमजोर नजर आ रही है, लेकिन इस टीम के खिलाफ इस पिच के ऊपर आपके लिए एक अच्छा यहाँ पर प्रदर्शन करते हुए दिख सकती है और ये भी टीम इस मैच में जीतने के चांसेस यहाँ पर रहेंगे, ठीक है। ये जरूर ध्यान में रखिएगा। प्रोबेबल playing 11 की तरफ चलते हैं दोस्तों। अभी तक आपने लाइक नहीं किया है ना तो यार प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से, आप लाइक नहीं करते हो, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और यहाँ पर देखते जाओ मेरे प्रेडिक्शंस, ठीक है। तो प्लीज रिक्वेस्ट है एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, थोड़ी भी आपको हमेशा मेरे वीडियो से इंफॉर्मेशन मिलती हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेंट रॉकेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। उनके ओपनर की बात करेंगे तो Adam Lyth left hander batsman है। सबसे इंपॉर्टेंट स्पिनर्स के लिए इतना अच्छा यहाँ पर खेलता नहीं है। सामने टीम वाले सामने के सामने टीम में यहाँ पर मोइन अली एक ऑफ ब्रेक बॉलर है, हो सकता है कि पावर प्ले में यहाँ पर आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। ये जब यहाँ पर अच्छा बैटिंग कर लेते हैं, बैटिंग पिचेस के ऊपर ये प्लेयर हमेशा अच्छा होता है, लेकिन ऐसा बैलेंस पिच जहां पर स्पिनर्स को मदद मिल जाती है उन पिचेस के ऊपर इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं होता है। तो ये प्लेयर्स को आज के मैच में आपको ट्राई करने की जरूरत नहीं है। इस पिच के ऊपर अभी तक ना ही खेला है और ना ही इस टीम के खिलाफ अभी तक इनका रिकॉर्ड है।
फिर बात करते हैं यहाँ पर टॉम बेंटन, फॉर्म की बात करेंगे तो बहुत बढ़िया इनका फॉर्म चल रहा है। अभी तक जहाँ पर तीन मैचेस खेले गए, पैंतालीस, छियासठ और अट्ठाईस यहाँ पर ऐसा स्कोर अभी तक यहाँ पर किया है। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी इनका बहुत बढ़िया प्रदर्शन था। क्या कर लेते हैं ये, पावर प्ले का बहुत बढ़िया यहाँ पर इस्तेमाल कर लेते हैं। प्लेयर बहुत बढ़िया है, कैप्टनसी इस मैच में ट्राई मत करना, लेकिन टीम में डेफिनेटली आपको अपने टीम में रख लेना, क्योंकि सामने वाले टीम में इतने अच्छे प्लेयर्स आपको यहाँ पर खेलते हुए नहीं दिखेंगे। इस वजह से Tom Banton must have pick रहेंगे, लेकिन कैप्टनसी चॉइस नहीं, सिर्फ टीम में रखना है आपको, ठीक है। फिर आते हैं एलेक्स हेल्स। देखो एलेक्स हेल्स एक ओपनिंग अपने करियर में सबसे ज्यादा ओपनर खेले, लेकिन ओपनिंग जब भी नहीं खेलते तो इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं रहता है। अब ओपनिंग नहीं खेलते इसका मतलब कि वो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपके लिए सबसे पहले तो चॉइस नहीं रहेगा। और दूसरी चीज़ क्या है कि मैंने ऑलरेडी बताया था आपको कि इस पिच के ऊपर टर्न मिलेगा, सामने यहाँ पर बहुत बढ़िया प्लेयर्स है, ठीक है, स्पिनिंग के, तो उनके उनके अगेंस्ट यहाँ पर मुझे लगता है कि इनका फुटवर्क इतना अच्छा नहीं हो सकता है। तो इस वजह से इस प्लेयर को सिर्फ आप यहाँ पर क्या कर लेना, एक दो टीम में आप ग्रैंड लीग में ट्राई करो, बाकी इनको आराम से छोड़ सकते हो, क्योंकि स्पिन जब होता है इनका यहाँ पर इतना अच्छा फुटवर्क नहीं होता है, तो उस वजह से यहाँ पर इतना अच्छा प्लेयर आपके लिए नहीं का। हेड टू हेड की बात करेंगे तो सिर्फ सत्ताईस का इनका एवरेज है और इस पिच के ऊपर भी सत्ताईस का एवरेज है, ठीक है। बहुत बढ़िया एवरेज नहीं है इस टीम के खिलाफ और मुझे लगता है कि इस मैच में जल्दी सस्ते से सस्ते में यहाँ पर चले जाएंगे। कौन अगर टिकेगा तो वो रहेंगे सैम हेन, अच्छा प्लेयर है, मिडल ऑर्डर का यहाँ पर देखेंगे तो बहुत बढ़िया, स्पिनर्स के खिलाफ भी बहुत बढ़िया खेल लेता है। पिछले मैच में बहुत ही यहाँ पर बैड लक था, ठीक है, इस वजह से आउट हो गए, लेकिन इस मैच में मुझे लगता है कि आपको फैंटेसी पॉइंट्स यहाँ पर जरूर देंगे। इस टीम के खिलाफ तीस का एवरेज है और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों कि इस पिच के ऊपर इनका लगभग चालीस तक यहाँ पर एवरेज चला जाता है, तो ऐसे प्लेयर्स आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहते हैं। चार मैचेस खेले गए इस पिच के ऊपर आपको एक्सपीरियंस भी दिखेगा। ऑलरेडी मैंने बताया कि आपको कैप्टनसी ऑप्शन बैटिंग से नहीं करना है, ये जो प्लेयर है सिर्फ आपको ड्रीम टीम का हिस्सा बनते हुए दिखेंगे, लेकिन कैप्टनसी ऑप्शन आपको बॉलिंग और ऑलराउंडर के सेक्शंस के प्लेयर सबसे बेस्ट है, तो इस वजह से बैटिंग के सेक्शंस के प्लेयर को आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो एक भी टीम में आपको कैप्टनसी नहीं करना है, ये दिमाग में जरूर रखिएगा। फिर आते हैं रोवमैन पॉवेल। देखो रोवमैन पॉवेल इनका सिलेक्टेड परसेंटेज हर मैच में खराब है, लेकिन हर मैच में ड्रीम टीम का हिस्सा बन रहा है। उसका रीजन पता है सभी लोगों को लगता है स्पिनिंग पिच है तो ये क्या ही खेलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। रोवमैन पॉवेल डायरेक्ट आपको सत्तर बॉल्स के बाद, मतलब जहां पर पेसर्स ज्यादा ज्यादा बॉल डालते हैं, तो इस वजह से यहाँ पर वो बैटिंग करने आ जाता है और हर मैच में कुछ ना कुछ तो स्कोर है। और सबसे इंपॉर्टेंट पता है क्या है कि ये ना कैचिंग पोजीशंस में लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पर यहाँ पर खड़ा होता है, तो आपको एक या फिर दो कैचेस हमेशा दे ही देता है। तो इस मैच के लिए फिर से यहाँ पर मेरा जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा रोवमैन पॉवेल, अगेन मेरा ट्रम्प प्लेयर है, इनका सिलेक्टेड परसेंटेज आपको यहाँ पर डाउन दिखेगा इस टीम के खिलाफ और ना ही इस पिच के ऊपर अभी तक मैच नहीं खेला है, लेकिन मेरा इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और ये यहाँ पर इस मैच का ग्रैंड लीग का फिक्स प्लेयर कौन है इस टीम से आपके लिए यहाँ पर टॉम बैंटन, सैम हेन, और ये जो है प्लेयर है यहाँ पर मिक्स करना है, मतलब रोटेशनल प्लेयर की जगह पर आपको रोवमैन पॉवेल को अपने टीम में रखना है। दो मैंने फिक्स प्लेयर आपको इस टीम से बता दिए। फिर आते हैं यहाँ पर इमाद वसीम, जब भी स्पिनिंग को थोड़ा सा मदद मिलती है मिलता है इमाद वसीम हमेशा अच्छा प्रदर्शन कर लेते हैं। अभी तक जो है यहाँ पर इन्होंने बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया है, दो मैचेस में तीन इस यहाँ पर द हंड्रेड के कॉम्पिटिशन अभी तक विकेट लिए हैं। अब देख लो यहाँ पर इसे रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो बॉलिंग से तो देख लो इनका जब भी बॉलिंग मिलता है इनके खाते में विकेट्स हमेशा जाता ही जाता है। तो ऐसे प्लेयर्स यहाँ पर आपके लिए फॉर्म वाले प्लेयर्स ऐसे स्पिनिंग वाले पिचेस के ऊपर एक फिक्स प्लेयर के चलते सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इस पिच के ऊपर अभी तक विकेट लेस नहीं गई है, दो मैचेस में दो विकेट लिया है, एक भी विकेट लेगा तो आपको इस मैच में ना ड्रीम टीम का हिस्सा बनते हुए दिखेगा। और ऑलराउंडर का प्लेयर है, बैटिंग मिल गई तो आपको पाँच दस भी रन बना के देगा, तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। अगेन यहाँ पर ये मेरा ग्रैंड लीग का इस मैच का इस टीम से एक फिक्स प्लेयर रहेगा, तीसरा फिक्स प्लेयर है इस टीम से जो इमाद वसीम इस मैच में आपको डेफिनेटली ट्राई करना है। फिर आती है यहाँ पर राशिद खान। अभी तक मैंने आपको तीन फिक्स प्लेयर बता दिए लेकिन कैप्टनसी कोई नहीं बताया था, तो इस मैच का सबसे बेहतरीन कैप्टनसी राशिद खान, बहुत बढ़िया प्लेयर है। पिछले मैच में एक ही मैच खेला था, ठीक है, पहला ही मैच था द हंड्रेड का और पहले ही मैच में यहाँ पर विकेट लेके चला गया। तो मतलब वो प्लेयर जो है ना बहुत बढ़िया है, जब भी यहाँ पर पिच पिच के ऊपर थोड़ा सा भी टर्न मिलता है इनका गूगली पड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है और ऊपर से सामने वाली टीम का जो मिडल ऑर्डर है ना बहुत ख़राब है। तो मुझे लगता है कि फिर से इस मैच में दो प्लस विकेट इस मैच में लेके आ सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, जब भी बैटिंग का मौका मिलता है आपको पांच बॉल में पंद्रह, दस बॉल में पच्चीस ऐसे ही रन बनाते हुए दिख जाएंगे। और इसका बैटिंग ऑर्डर देखा जाए ना इस टीम का तो थोड़ा सा वीक नजर आ रहा है, तो मुझे लगता है कि इनको बैटिंग मिलने का मौका मिल सकता है। तो इस मैच का फिक्स प्लेयर भी और सबसे बेस्ट कैप्टन से भी आपको राशिद खान इस मैच में मिलेंगे। इनका इस पिच के ऊपर का रिकॉर्ड बताऊंगा तो बैटिंग से यहाँ पर अभी तक इतना कुछ खास नहीं किया है क्योंकि बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं, तो इस बैटिंग का मौका मिलेगा, बहुत बढ़िया प्रदर्शन करेंगे। बॉलिंग की बात करेंगे तो तीन मैचेस में तीन विकेट इस पिच के ऊपर अभी तक लिए हैं इस टीम के खिलाफ। और इस वेन्यू पे देखा जाए तो छह मैचेस में नौ विकेट, मतलब कि आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि कितना बढ़िया ये प्लेयर है और इस पिच के ऊपर आपको ना विकेट्स लेते हुए दिख जाएगा और कैप्टनसी ऑप्शन इस मैच का डेफिनेटली रहेगा। क्योंकि देख लो राशिद खान जब भी इसे इंग्लैंड पिचेस यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन पिचेस के ऊपर खेलते ना, या तो उनको एलबीडब्ल्यू या फिर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बोल्ड के ही पॉइंट्स हमेशा मिल जाते हैं, तो इस वजह से तैंतीस पॉइंट्स डायरेक्ट विकेट लेते हुए आपको दिख, दिख जाएंगे। तो आपके लिए ये प्लेयर ना इस मैच का सबसे बेहतरीन। फिर आते हैं लेविस ग्रेगरी। जैसा कि मैंने पहले ही मैच में बोला था, पहले ही इनके मैच में बोला था, लेविस ग्रेगरी बहुत बढ़िया प्लेयर रहेगा जब ये यहाँ पर मेन प्लेयर्स इनके नहीं खेलेंगे। जैसे ही मेन प्लेयर्स आएंगे यहाँ पर लेविस ग्रेगरी का परफॉर्मेंस बहुत डाउन रहेगा। अभी भी यहाँ पर इनका सिलेक्टेड परसेंटेज बहुत हाई है। मैं बताऊंगा कि इस मैच में आपके लिए ट्राई करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पाँच से दस बॉल डालते हुए दिख जाएंगे। अगर यहाँ पर मतलब कि देखो किस किस मैच में यहाँ पर इनके ऊपर अगर अटैक करने गए बैटिंग के सेक्शंस के प्लेयर तो फिर उस कंडीशंस में इनको विकेट्स मिल सकते हैं, लेकिन देखा जाए तो एक आधे दूसरे मैच में चलेगा। तो इस वजह से ऐसे प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छे होते हैं, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। तो ग्रैंड लीग में आप यहाँ पर कुछ टीम्स में रोटेशंस रोटेशंस के प्लेयर्स के चलते आप इनको प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो। बाकी इनका रिकॉर्ड देख लो, पांच मैचेस में इस team head to head record की बात करेंगे तो फोर्टी थ्री का एवरेज है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये 43 का एवरेज आपको सिर्फ बीस या फिर इक्कीस का इस मैच में फैंटेसी पॉइंट देने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और इस पिच के ऊपर देखा जाए तो अभी तक नौ मैचेस में आठ विकेट जरूर लिए हैं। अब देख लो इस टीम क्या है, ये टीम का यहाँ पर होम ग्राउंड है, इस वजह से आपको इस पिच के ऊपर अच्छा करते हुए दिख जाएगा, ठीक है। जैसे बाकी पिचेस के ऊपर जाता है इनका परफॉर्मेंस बहुत डाउन हो हमेशा रहता है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि राशिद खान आते हैं तो इस वजह से क्या होगा, मिडिल ऑर्डर में ज़्यादा से ज़्यादा उनके खिलाफ यहाँ पर बैटिंग के सेक्शंस के प्लेयर जो है ना सामने वाले टीम के आउट होने के चांसेस ज़्यादा है। तो इनके खिलाफ अगर ये बॉलिंग भी करने आते हैं तो बैटिंग के सेक्शंस के प्लेयर इनके खिलाफ ना ज़्यादा से ज़्यादा डिफेंसिव खेलेंगे, अटैकिंग अटैकिंग नहीं खेलेंगे, ये दिमाग में जरूर रखेगा। फिर आते हैं जॉर्डन थॉम्सन, ये बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, डेथ ओवर का सबसे स्पेशलिस्ट प्लेयर है। इंग्लैंड टीम इनको क्यों नहीं खिलाती इंटरनेशनल मैचेस में पता नहीं, क्योंकि अभी तक इंग्लैंड में सबसे बढ़िया डेथ ऑलराउंडर यहाँ पर मेरे हिसाब से यही रहेगा। क्रिस जॉर्डन से भी बेहतर ये प्लेयर मैं इनको यहाँ पर मानता हूँ। और पिछले मैच में इन्होंने चार बॉल में चार रन करना था, वो भी डिफेंड कर लिया। बहुत बढ़िया बॉलर है, डेथ में बॉलिंग करेगा, पहले बॉलिंग करती है तो इस मैच का एक और बेहतरीन कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी चॉइस इस मैच का। और आज के मैच का है मेरा चौथा इस टीम का फिक्स प्लेयर। मैंने ऑलरेडी आपको तीन फिक्स प्लेयर बता दिया विद कैप्टनसी। अब ये चौथा प्लेयर, कैप्टनसी मत करना, कैप्टनसी अगर करना है तो ग्रैंड लीग में कर लेना, और वो भी कब, अगर टीम इनकी पहले बॉलिंग करती है। उसका रीजन क्या है कि पहले बॉलिंग करते हुए आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। फिर आते हैं इनके दो यहाँ पर पेसर्स, लूक वुड और आपका सैम कुक। ये दो ऐसे प्लेयर है जहां पर पिच के ऊपर स्विंग मिलता है तो बहुत बढ़िया प्रदर्शन करते हैं, और इस पिच के ऊपर आपको स्विंग मिलेगा। फॉर्म की बात करेंगे तो लूक वुड का फॉर्म बहुत खराब है, सैम कुक का अच्छा है, तो फॉर्म के चलते सैम कुक आपके लिए अच्छी चॉइस है। लूक वुड को आप इस मैच में ड्रॉप इजीली कर सकते हो। अगर ये ट्राई ही करना है तो रोटेशंस के चलते ग्रैंड लीग में करना। मेरा इन दोनों में कोई भी यहाँ पर फिक्स प्लेयर नहीं है, ये रोटेशनल प्लेयर रहेंगे मेरे ग्रैंड लीग के। इनका यहाँ पर रिकॉर्ड देख लो, लूक वुड का रिकॉर्ड देख लो, चार मैचेस में चार विकेट इस टीम के खिलाफ लिए हैं। इस वेन्यू पे भी दस मैचेस में दस। देखा जाए तो यहाँ पर आपको विकेटलेस जाते हुए नहीं दिखेंगे, लेकिन फॉर्म बहुत गड़बड़ है और बॉलर्स का एक बार फॉर्म खराब होता है ना तो वो बॉलर ना हमेशा खराब प्रदर्शन ही कर लेता है, तो इस वजह से ये प्लेयर थोड़ा सा खराब चॉइस आपके लिए रहेंगे। अच्छा आपको ट्राई ही करना है ना, सैम कुक एक अच्छा चॉइस है। फॉर्म इतना भी यहाँ पर खराब नहीं है, तीन मैचेस में इस पिच के ऊपर तीन है और इस सॉरी इस टीम के खिलाफ, और नौ मैचेस में दस विकेट इस पिच के ऊपर आपको विकेट लेते हुए दिख जाएगा ये बंदा, ठीक है। तो ये प्लेयर्स है इनके टीम की तरफ से। बेंच की तरफ से देखेंगे तो क्रिस ग्रीन है, ओली रॉबिन्सन और जो रूट आपको यहाँ पर ये तीन प्लेयर दिखेंगे। इनका आप यहाँ पर रिकॉर्ड देख सकते हो, ठीक है। अगर कोई आता है तो आप यहाँ पर एक बार और वीडियो देख लो और इनके यहाँ पर रिकॉर्ड्स यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ठीक है। बाकी दूसरी टीम है बर्मिंघम फिनिक्स है, इनके टीम के यहाँ पर देखा जाए तो इतना अभी तक अच्छा प्रदर्शन नहीं करवाई है, लेकिन इस पिच के ऊपर मुझे लगता है कि अच्छा प्रदर्शन कर सकती है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर इस टीम का क्या है कि इनके पास बहुत बड़े मैच विनर्स है, लेकिन इनका फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ चल रहा है, लेकिन वो ऑलराउंडर के सेक्शन से है। बॉलिंग के सेक्शन का प्लेयर अगर यहाँ पर फॉर्म जो है खराब होता है तो तब हम यहाँ पर मान लेते हैं कि वो खराब करता है। लेकिन ऑलराउंडर के सेक्शंस के प्लेयर का अगर फॉर्म खराब होता है ना तो वो कभी भी कमबैक कर सकते हैं। तो ऐसा मुझे लगता है कि इस मैच में हो सकता है। ऋषि पटेल इस टीम के यहाँ पर क्या दिखेंगे आपको, ओपनर दिखेंगे। बहुत ख़राब यहाँ पर प्रदर्शन हमेशा इनका रहता है। टी ट्वेंटी ब्लास्ट में भी बहुत ख़राब है। मुझे लगता है कि इनका ओपनर चेंज करना चाहिए। देखते हैं कि इस मैच में क्या होता है। मुझे लगता है कि इनका अगर ओपनर चेंज कर लेते हैं तो ये प्रदर्शन बहुत बढ़िया कर सकती है। तो ये प्लेयर को आराम से आज के मैच में छोड़ सकते हो। फिर आते हैं एनोल्ड डोनाल्ड, विकेट कीपर के सेक्शंस के प्लेयर है। इनका भी बहुत बढ़िया मतलब रिकॉर्ड नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा फंस जाते हैं। सामने राशिद है, इमाद वसीम है, इनके सामने तो ये टिक भी नहीं पाएंगे, तो इस वजह से ये भी ड्रॉप करना है। सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर इनके टीम का, जैसे कि मैंने क्या बोला था, मैच विनर इनके पास बहुत ज़्यादा है, उनमें से एक है लियाम लिविंगस्टन। जब भी पिच के ऊपर स्पिनर्स को मदद मिलती है, लियाम लिविंगस्टन आपको यहाँ पर बॉलिंग करते हुए दिखेगा। लेफ्ट हैंडर बैट्समैन के सामने ऑफ ब्रेक और राइट हैंडर बैट्समैन के सामने लेग ब्रेक बॉलिंग कर लेता है और इस पिच के ऊपर असिस्ट जरूर मिलेगा। और इस मैच का मेरा इस टीम से एक फिक्स प्लेयर और विथ कैप्टनसी ऑप्शन आपके लिए लियाम लिविंगस्टन रहेंगे। उस टीम से मैंने लगभग टोटल चार प्लेयर बता दिए फिक्स। इस टीम का यहाँ पर पहला player with captaincy vice captaincy, इनका हेड टू हेड बैटल देखोगे ना तो भाई बहुत कड़क है। पांच मैचेस में साठ का एवरेज है इनका, मतलब आप समझ सकते हो कि कितना बेस्ट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इस मैच के लिए है। और इस टीम के खिलाफ पांच मैचेस में सिर्फ एक विकेट लिया है। इस पिच के ऊपर तीन मैचेस अभी तक खेले, पैंतीस का एवरेज है, मतलब हेड टू हेड बहुत बढ़िया है, इस पिच के ऊपर बहुत बढ़िया है। तो प्लेयर आपके लिए कैसा है, कैप्टनसी चॉइस बेहतरीन चॉइस है, ठीक है। तो टोटल कितने कैप्टनसी चॉइस मैंने बता दिया आपको, देख लो। राशिद खान एक बता दिया आपको, जॉर्डन जॉर्डन थॉम्पसन आपके लिए यहाँ पर एक बता दिए, तो और तीसरे यहाँ पर लियाम लिविंगस्टन एक कैप्टनसी वाइस कैप्टन जो सबसे बढ़िया है। मेरे हिसाब से राशिद खान से भी ज़्यादा ये आज के मैच में ना आपको बेहतर फैंटेसी पॉइंट्स दे सकते हैं, क्योंकि राशिद का क्या है, आपको सिर्फ बॉलिंग से फैंटेसी पॉइंट्स देंगे, लेकिन ये प्लेयर जो है आपको वन डाउन दिखेगा, मतलब प्योर बैटिंग करते हुए दिखेगा, पूरे बॉल्स खेलने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर इनको बीस के बीस बॉल भी इस पिच के ऊपर जरूर यहाँ पर डालने मिलेंगे। तो ये प्लेयर इस मैच का सबसे बेहतर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी। दूसरे आते हैं डैन मोसले, एक ऑलराउंडर, एक और ऑलराउंडर डोमेस्टिक का ये लगभग इतना बढ़िया प्लेयर है। डोमेस्टिक मैच में यहाँ पर जब भी ये खेलता है टीम से, हमेशा यहाँ पर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस हमेशा रहता है, ठीक है। लेकिन द हंड्रेड में क्या होता है कि इनको बैटिंग और बॉलिंग से देखा जाए, बैटिंग से इस साल बहुत बढ़िया यहाँ पर प्रदर्शन मिल रहा है, लेकिन बॉलिंग से थोड़ा सा खराब, मतलब इनको ज़्यादा मौका नहीं मिल रहा है। और ये बॉलर बहुत बढ़िया है और मुझे लगता है कि इस पिच के ऊपर इनको असिस्ट मिलेगा। सामने टीम में ऑफ ब्रेक बॉलर यहाँ पर नहीं है, तो इस वजह से ये लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है और इमाद वसीम के सामने एक अच्छा प्लेयर बन सकता है। तो इस मैच में मेरा एक ट्रम्प प्लेयर है, ठीक है। ये प्लेयर आपको यहाँ पर स्मॉल लीग में, मिनी ज्वेल्स में, ग्रैंड लीग्स में आपको जिता के दे सकता है, मतलब कि स्मॉल लीग में वन साइड जिता के दे सकता है। इनका रिकॉर्ड थोड़ा सा बता देता हूँ। इस टीम के खिलाफ बैटिंग से देख लो, ये पहले द हंड्रेड में बहुत नीचे बैटिंग कर लेते हैं, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा। पिछले मैच में उनतालीस रन डेफिनेटली बनाए थे और बहुत बढ़िया प्लेयर है मेरे हिसाब से इस मैच का। इस टीम से एक फिक्स प्लेयर, और ये फिक्स प्लेयर कम सिलेक्टेड परसेंटेज वाला प्लेयर है। ट्रम्प प्लेयर रहेगा इस मैच का, स्मॉल लीग का। इस प्लेयर को जरूर आपको इस मैच में ट्राई कर लेना है। फिर आते हैं मोइन अली इस टीम के कप्तान, एक और मैच विनर इस टीम का।
अब सामने वाले टीम में यहाँ पर आपको क्या है, लेफ्ट हैंडर्स यहाँ पर दिखेंगे। ओपनर तो आपको यहाँ पर लेफ्ट हैंडर है, फिर मिडिल ऑर्डर में आपको यहाँ पर इमाद वसीम लेफ्ट हैंडर दिखेंगे और एक और लेफ्ट हैंडर, मतलब लगभग तीन लेफ्ट हैंडर दिखेंगे इनके सामने ये बॉलिंग इस मैच में करेंगे। कप्तान है, बीस बॉल डेफिनेटली डालेंगे और कभी भी ऊपर बैटिंग करने आ सकते हैं। इस टीम के खिलाफ बैटिंग से इनका तीस का लगभग चार मैचेस खेले गए, तीस का इनका एवरेज है। चार मैचेस में चार विकेट भी ले चुके हैं और इस पिच के ऊपर दो मैचेस में दो विकेट भी ले चुके हैं। तो ऐसा यहाँ पर रिकॉर्ड है इनका। तो इस वजह से यहाँ पर ये प्लेयर इस मैच का कौन सा है, दूसरे तीसरे नंबर का प्लेयर जो इस मैच का यहाँ पर फिक्स प्लेयर के चलते आपको अपने टीम में रखना है, ठीक है। टोटल उनके टीम के चार है, अभी इस टीम के यहाँ पर तीन लगभग हो चुके हैं। विद कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी लगभग आपको मैंने चॉइसेस दी है। मोइन अली को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करना बहुत रिस्की है, लेकिन ग्रैंड लीग में आप कर सकते हो, स्मॉल लीग में बहुत बड़ा रिस्क है। इस मैच में स्मॉल लीग में लिविंगस्टन और राशिद खान के साथ ही आप ज़्यादा से ज़्यादा जाओ। अगर दूसरा यहाँ पर डिफरेंशियल जाना है तो इनके टीम का बॉलर रहेगा, वो कौन रहेगा आगे जाके बताऊंगा। बस इस प्लेयर को आपको फिक्स प्लेयर के चलते अपने टीम में रखना है। ये ड्रीम टीम का हिस्सा डेफिनेटली इस मैच में बन सकता है। फिर आते हैं जैकब बेथल, बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्या दोस्तों, स्पिनर्स को इतना अच्छा नहीं खेलते, ठीक है, तो इस वजह से इजीली इनको ड्रॉप कर सकते हो। फिर आते हैं बेनी होवेल, इस टीम का बेहतरीन ऑलराउंडर है, डोमेस्टिक मैच अभी तक टी ट्वेंटी ब्लास्ट में टीम के एक कप्तान भी थे और बहुत बढ़िया प्रदर्शन भी किया था। अब इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो अब बॉलिंग बैटिंग से इतना यहाँ पर इनके इनसे उम्मीद मत कर लेना। बॉलिंग से देखा जाए तो पांच मैचेस में छः विकेट अभी तक लिए हैं, फिर तीन मैचेस में दो इस पिच के ऊपर यहाँ पर विकेट लिए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट इनके ऊपर रिस्क क्या रहेगा पता है, इनके ओवर्स ना ड्रॉप होंगे, यही थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत देने वाले। सिर्फ बेनी होवेल नहीं बल्कि जेम्स फुलर, ये प्लेयर ना मेरे हिसाब से आज के मैच में ना आपके लिए रोटेशनल प्लेयर रहेंगे। मतलब आप दस ग्रैंड लीग टीम बना रहे हो ना तो लगभग तीन से चार टीम्स में आपके ये टीम में होने चाहिए, बाकी टीम्स में आप इनको ड्रॉप करके चल सकते हो। बाकी इनके टीम के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स कौन है बताएं, सीन एबॉट, एडम मिल्न और टिम साउथी। इस वजह से ये मुझे टीम ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है। ये तीनों भी बॉलर इस पिच के ऊपर आ यहाँ पर तबाही मचा सकते हैं, तो इस वजह से ग्रैंड लीग के सबसे बेस्ट फिक्स प्लेयर भी और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी आपके लिए सीन एबॉट, टिम साउथी तो ये डेफिनेटली रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन एडम मिल्ने भी इस मैच में गेम में आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब भी स्विंग मिलता है ये प्लेयर बहुत बढ़िया करता है और ओपनिंग स्पेल डालेंगे टिम साउथी के साथ, ठीक है। तो कैप्टनसी ऑप्शन यहाँ पर इन तीनों में से सिर्फ एक ही प्लेयर है, वो है सीन एबॉट, क्योंकि सीन एबॉट कहाँ बॉलिंग कर लेते हैं दोस्तों, डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं, तो इस वजह से सीन एबॉट बेहतरीन डिफरेंशियल कैप्टनसी वर्सेस कैप्टनसी इस मैच के लिए आपके रहेंगे। और इस टीम का यहाँ पर कितना चौथा प्लेयर I think मुझे लगता है कि फिक्स प्लेयर है और पांचवा प्लेयर यहाँ पर टिम साउथी है। अब अगर यहाँ पर देख लो टीम पहले सॉरी सेकंड बॉलिंग कर लेती है तो उस कंडीशन में एडम मिल्न मेरा डायरेक्ट छठा यहाँ पर क्या रहेगा इस टीम का एक फिक्स प्लेयर इस मैच में मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा। अभी के लिए मैं सिर्फ इस प्लेयर को ट्रम्प प्लेयर के चलते आपको यहाँ पर यूज करने के लिए बोलूंगा। सीन एबॉट का पहले रिकॉर्ड देख लेते हैं। अभी तक तो यहाँ पर इस टीम के खिलाफ नाइस पिच के ऊपर, लेकिन फॉर्म की जब बात आती है भाई बहुत ही तगड़ा फॉर्म है। वही बात करते हैं टिम साउथी की, तो टिम साउथी देख लो फॉर्म दो विकेट दो विकेट दो विकेट, तीन विकेट, दो विकेट। मतलब फॉर्म की जब बात आती है तो टीम साउथी का टी ट्वेंटी में द हंड्रेड्स ऐसे मैचेस में बहुत बढ़िया फॉर्म है। तो इस, उसके चलते ये प्लेयर्स आपके लिए फिक्स प्लेयर के चलते अपनी टीम में रखना है। ये दोनों भी प्लेयर इस मैच के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और मैं आपको बात बता देता हूँ, ये इस मैच में ना आपको कंफर्म फैंटेसी पॉइंट्स देंगे। तो इस वजह से किसी को कैप्टनसी वर्सेस कैप्टनसी चलना है, मतलब कि इस मैच में कौन कंफर्म फैंटेसी पॉइंट्स देगा, तो ये दोनों इस मैच में कंफर्म फैंटेसी पॉइंट्स देने वाले हैं। एडम मिलना का क्या हो सकता है कि अगर यहाँ पर स्विंग नहीं मिला तो उस कंडीशंस में ये विकेटलेस भी जा सकते हैं, लेकिन ट्रम्प प्लेयर जरूर रहेगा। और इस पिच के ऊपर मैंने जितना देखा है यहाँ पर आपको अर्ली स्विंग जरूर मिल जाता है, तो इस वजह से एडम मिल्ने मिला ट्रम्प प्लेयर टीम से है, ठीक है। तो इस वजह से ये टीम मुझे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टीम लग रही है, इस टीम से आप प्लेयर्स ज़्यादा ट्राई कर सकते हो। इनके बेंच प्लेयर देख सकते हो, ये तीन बेंच प्लेयर है इनके टीम के। चांसेस कम है इनके टीम के ये खेलने के, लेकिन अगर आते हैं तो इनके रिकॉर्ड आप यहाँ पर फिर से देख सकते हो। जैसे ही यहाँ पर टॉस लाइनअप आ जाती है उसके बाद अगर ये प्लेयर्स आते हैं तो रिकॉर्ड्स के चलते आप अपने टीम में प्लेयर्स ज़रूर रख लेना। और इस टीम से जो भी प्लेयर आएगा ना, नया प्लेयर बेन डकेट या फिर क्रिस वोक्स जो भी आएगा इस मैच में इंपॉर्टेंट ज़रूर रहेगा। तो इस प्लेयर को, इन, इन प्लेयर्स को आप अपने टीम में डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। बाकी ये स्मॉल लीग की अभी के लिए मैंने टीम ट्राई की है, लेकिन ये फाइनल स्मॉल लीग टीम नहीं है। फाइनल स्मॉल लीग टीम कहाँ मिलेगी? टेलीग्राम पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में आपके लिंक है। मैंने अभी यहाँ पर क्या किया है, छह प्लेयर्स ट्रेंट रॉकेट्स बीपीएच के पांच प्लेयर ही है, कैप्टन बना है राशिद खान, वाइस कैप्टन एबॉट। बाकी के चॉइसेस आपके लिए ऑलरेडी मैंने बता दिए थे कि लिविंगस्टन इस मैच की एक बेहतर चॉइस है, लेकिन मैं टॉस की देरी करूंगा और पिच ऊपर भी क्या आता है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पिच तो मुझे लगता है कि यही रहेगा जो मैंने आपको बताया है, लेकिन देखते हैं कि यहाँ पर टॉस अगर पहले बैटिंग आती है बीपीएच की तो मैं फिर मैं यहाँ पर लिविंगस्टन को ही मेरा डायरेक्ट कैप्टनसी बता बनाऊंगा, ठीक है, ये दिमाग में ज़रूर रखिएगा। बाकी मैंने फिक्स प्लेयर बता दिए दोनों टीम्स की तरफ से। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी इस वीडियो से। तो प्लीज़ यार दोस्तों एक चैनल को लाइक कर लो इस वीडियो को, सबसे इंपॉर्टेंट, और सब्सक्राइब भी करना। लाल कलर का बटन है, जब भी मैं लाइव आ जाऊँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, उसके लिए एक सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उम्मीद करता हूँ ईमानदारी से खुद से यार प्लीज़ रिक्वेस्ट है, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इतना बेस्ट प्रेडिक्शंस और इतने बेस्ट स्मॉल लीग टीम आपको बता रहा हूँ, तो बनता है एक यहाँ पर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। जो लोग लॉस में चल रहे हैं भाई सच कह रहा हूँ, आप मेरे Telegram Channel पर जाओ, आपका ना प्रॉफिट डेफिनेटली होगा, ठीक है। जो लोग लॉस में चल रहे हैं, जिनको प्रॉफिट कमाना है। तो thank you दोस्तों इस इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।